भाग्य का समावेश और जीवन में उद्देश्य, ये दोनों जब एक संग मिल जाते हैं तो बहुत जल्द ही हमारा जीवन सफलता के शिखर को छूने लगता है। आज कुछ ऐसी ही परिस्थितियाँ नवंबर सन 2023 में बना हुआ है। देखने का प्रयास करते हैं कि क्या वो स्थितियाँ होंगी जो आपके जीवन में बहुत कुछ ला करके प्रदर्शित कर सकता है। ध्यान दीजिएगा, इसे आप एक दिवाली का ऑफर से कम मत मानिएगा, क्योंकि एक साथ इतने सारे ग्रहों का जो परिवर्तन हो रहा है शायद कोई विशेष परिवर्तन की ओर इशारा कर रहा है। एक एक करके समझते हैं, जानते हैं क्या होने वाला है। आप इसे ध्यान से समझिए, देखिए और लाभ लीजिए। सबसे पहले हम बात करेंगे आपके अपने जो राशि के स्वामी बनते हैं शनि देवता। और ये शनि देवता जो आपके अपने राशि के स्वामी हैं, ये धन भाव पर हैं। धन की स्थिति पर यहाँ पर अनुकूल स्थिति मानी गई है, भाई धनेश अपने घर पर है। लेकिन अभी तक क्या था कि ये धनेश जो आपके हैं, वित्त मंत्री जो हैं, वो वक्री अवस्था पे चल रहे थे। जब ये मार्गी अवस्था पर ठीक इसी नवंबर महीने के 4 नवंबर को ये मार्गी हो जाएंगे, इसका मतलब ये हो जाएगा कि इनका प्रभाव आपके धन भाव पर सर्वाधिक अनुकूलता से आपको प्राप्त होगा। धन से जुड़े हुए जो व्याधियां हैं, जो परेशानियां हैं, उसके लिए आप ज़्यादा कर, काम कर पाएंगे। शनि को आपको पता है कि शनि को हम सिर्फ कर्म से जोड़ते हैं, मतलब हम कर्म क्या करेंगे, हम अपने धन को मैनेजमेंट करने का एक सबसे बड़ा कार्य करेंगे। अपने बैंक को कैसे मैनेज किया जाए, अपने जो संचित हमारे पास जो पूंजी है उसको हम कैसे बढ़ा पाएँ, इसका सबसे ज़्यादा आप बेहतरी से कार्य कर पाएंगे। चूँकि हमारा द्वितीय भाव हमारे पारिवारिक संबंधों को प्रदर्शित करता है, तो इसी नवंबर महीने में परिवार के लिए आप ज़्यादा काम करेंगे। परिवार में कुछ कमी है, किसी के कुछ आ, कुछ काम करना है, तो ये कार्य आप बहुत अच्छे से करेंगे। क्योंकि शनि इस भाव पर विराजमान है, आपके कर्म विराजमान है, वित्त मंत्री वित्त भाव पर है, आर्थिक परिप्रेक्ष्य से यही 4 नवंबर के डेट से ही एक अनुकूलता आपको देखने को मिल सकती है। और यही नहीं, शनि देवता पूरे अभी आगे भी मई 2025 तक के आपके इसी द्वितीय भाव पर रहेंगे। विचार कीजिए कितना कुछ ला करके आपको दे सकते हैं। एक तरफ तो आपके राशि के स्वामी भी बनते हैं, दूसरा आपके फाइनेंस मिनिस्टर भी आपके शनि देवता ही बनते हैं। अब ध्यान दीजिएगा उस ग्रह को जिसे माना जाता है राहु। राहु एक ऐसे ग्रह हैं जिनका प्रभाव इसी नवंबर महीने से ही देखने को मिलेगा। पिछले 18 महीने से आपके जीवन के यही राहु देवता आपके चतुर्थ भाव पर अपना गोचर जमा बैठे थे। 30 अक्टूबर को ये परिवर्तन किए, मतलब इनका प्रभाव हमको 1 नवंबर से ही सर्वाधिक अधिक देखने को मिलेगा। 1 नवंबर से लेकर के पूरे आगामी 18 महीने तक इनका प्रभाव रहेगा। हालांकि बता दें कि राहु देवता ने अब तक जो आपको जो नेगेटिव प्रभाव दिया था, कहीं किसी के प्रॉपर्टी संबंधी विवाद या माताजी के स्वास्थ्य में कमी या माताजी को लेकर के कोई चिंता विवाद या फिर कैरियर में दृष्टि थी, कैरियर में कई प्रकार से असमानताओं को देखना, हमने प्रयास किया परंतु सफलताएं प्राप्त न होना। लेकिन अब जो राहु देवता आपके तीसरे घर पे गए हैं, हमने राहु के ऊपर एक वीडियो अपलोड किया था कुछ समय पहले, आपने उसे देखा होगा कि राहु देवता का तीसरे घर पर ट्रांजिट बहुत शुभ माना जाता है। तो इनका गोचर तो तीसरे घर पर है, आपके लिए शुभ हो गया, पराक्रम में वृद्धि कारक हो गया। यहाँ से ये देख रहे हैं आपके सप्तम भाव को, मतलब कि हमारे जो व्यापार हैं, क्योंकि दसम भाव से दसम भाव होने के कारण आपका कैरियर भी है, व्यापार और कैरियर में ग्रोथ के लिए ये राहु आपको सपोर्ट करेंगे। हालांकि आपके बर्थ चार्ट में भी राहु की स्थिति यदि अच्छी है तो ये संभावनाएं और अधिक बढ़ जाएगी कि कैरियर में हमें सफलता मिलेगा। दूसरी ओर इनकी एक दृष्टि पड़ती है सीधे नवम भाव पर। नवम भाव जहां पर इनकी दृष्टि पड़ रही है, ये स्थान भाग्य का स्थान है और केतुदेव यहाँ पर विराजमान है। मान सकते हैं कि अपने भाग्योन्नति के लिए आप बहुत फोर्सली काम करने वाले हैं, बहुत मेहनत करने वाले हैं अपने भाग्योन्नति के लिए। और विचारिए जरा, सोचिए जरा, जिसका मेहनत जितना बड़ा होगा उसे कितना कुछ प्राप्त होगा। जितने संसार में जितने लोग हैं वो सब मेहनत के प्रतिफल से ही तो आज शीर्ष पर बैठे हैं। अब यहाँ पर ये भाग्य का सहारा भी मिल जाए तो कितना अनुकूलता हो जाएगा। तो भाग्य के स्वामी कौन हो गए आपके? वो हो गए हैं हमारे बुद्ध देव। और बुध की स्थिति कुछ इस प्रकार है, ये अपने से भाग्य भाव से ठीक एक घर आगे है, मतलब भाग्य को, भाग्य भाव को छोड़ करके इन्होंने कर्म भाव पर प्रवेश कर रखा है। अब जैसे ही ये बुध का समय आएगा, 6 नवंबर को ये बुध देवता आपके दसम भाव को छोड़ करके ये आपके इनकम भाव पर प्रविष्ट हो जाएंगे। बुध राजकुमार ग्रह हैं, इनकम भाव पर जाएंगे और विशेष तौर पर भाई आपके मकर राशि के अनुसार आपके योग कारक ग्रहों में इनकी गिनती है, आपकी किस्मत के स्वामी भी बनते हैं। तो इसलिए इस समय पर किस्मत के सहारे से भी हमें लाभ मिलेगा। ध्यान दीजिएगा, एक तो होता है हमारा कर्म, हम कितना कर्म कर रहे हैं और हमें क्या मिल रहा है, दूसरी ओर होता है हमारा भाग्य। यदि इन दोनों का समावेश हो जाए तो जीवन में आप स्वतः विचार कीजिए, वो कोई सी भी वो कार्य नहीं जो आपसे परिपूर्ण न हो पाए। इनकम भाव पर जाकर के आपकी जो इच्छाएं हैं, जो दबी हुई इच्छाएं हैं, उनको उजागर करेंगे, अर्थात वहाँ से प्राप्ति दिलाएंगे। सोशल सर्कल, समाज से जुड़ करके इस समय पर आप लाभ ले पाएंगे। बड़े भाइयों से लाभ या बड़े भाइयों के लिए आप कुछ अच्छा कर पाएंगे, क्योंकि दसम भाव से उठ करके वो एकादश भाव पे जाएंगे, तो दसम भाव आपके कर्मों का है, तो जो हमने कर्म किया है उसके लाभ के स्थान तक आपको ले जाने का प्रयास यहाँ पर बुध देवता के द्वारा 6 नवंबर से ही प्रारंभ हो जाएगा। लेकिन जैसे ही छः नौ, सोलह नवंबर का डेट आएगा, यहाँ से सूर्य और मंगल देवता भी पलायन कर जाएंगे। सूर्य देवता भी एक घर आगे बढ़ जाएंगे और मंगल देवता भी आपके एकादश भाव पर। अब तीन ग्रहों का प्रभाव फिर से आपके एकादश भाव पर, एकादश भाव इनकम का, सूर्य देवता आपके जीवन में क्या है, तो सूर्य देवता आपके अष्टमेश बनते हैं। हालांकि अब हाँ, अगर एक सूर्य का प्रभाव देखा जाए तो अष्टम भाव के स्वामी का लाभ भाव में जाना, हमें जितना लाभ मिलना चाहिए उसमें कुछ कमी देखने को मिल सकती है। लेकिन दूसरी ओर यहाँ पर मंगल यहाँ पर मौजूद होंगे जो कि साहस के स्वामी हैं, हमें वो कंप्रोमाइज़ नहीं करना है भाई, जितना हमें जो प्राप्त करना है उसे हम प्राप्त करके रहेंगे, ये मंगल है।
तो यहाँ पर मंगल बहुत कुछ निकाल करके देंगे और आपके जीवन में ये स्वयं लाभ के स्वामी हैं, तो लाभ के स्वामी का लाभ में जाना कैसे अच्छा नहीं होगा। भाई आप जिस घर के मालिक हैं और आप अपने घर पर ही हैं, पूरे एक साल बाद आप घूम फिर करके अपने घर पर आएंगे, तो क्या उस घर को आप अच्छा नहीं बनाएंगे? क्या उस घर को आप खराब होने देंगे? ठीक इसी प्रकार से मंगल देवता जब आपके एकादश भाव में जाएंगे, उस भाव को खराब नहीं करेंगे, अर्थात लाभ और इच्छाओं की पूर्ति होकर के ही रहेगी। तीन ग्रहों को समझा हमने, गुरु को समझा और शनि को समझा, राहु को भी हमने आपको बताया। केतु की बारी आती है कि इस नवंबर के महीने में इस नौ ग्रहों में जो केतु देवता है उनका क्या प्रतिफल होगा। केतु आपके नवम में है, आध्यात्म का स्थान, आध्यात्म के ग्रह माने गए हैं केतु को। योगी और सन्यासी होते हैं केतु। यदि नवम भाव पर जाते हैं, नवम भाव धर्म का भाव है भाई, तो ये केतु आपसे धर्म का कार्य कराएंगे। कुछ आस्थावान ज़्यादा आप इस समय पर हो सकते हैं, जो धर्म के प्रति कोई खर्च कर सकते हैं, अपने धर्म, अपने संप्रदाय, अपने देश के लिए आप कुछ बेहतर कर पाएंगे। कुछ धार्मिक अनुष्ठान हो सकता है, कोई तीर्थ यात्रा का कार्य हो सकता है। ये सब कुछ केतु देवता आपके जीवन पर लक्षित करेंगे, क्योंकि आपके नवम भाव पर उपस्थित है। और यही नहीं, ये आगे 18 महीने तक इसी भाव को प्रभाव रखेंगे। अब भाई दिवाली का समय चल रहा है और धन की बात ना हो तो ये हमारा ये कार्यक्रम अधूरा माना जाएगा। इस हिसाब से देखा जाए तो धन के अधिष्ठात्री देवी माँ लक्ष्मी को माना गया है और धन के जो कारक ग्रह माने गए हैं वो होते हैं शुक्राचार्य जी। शुक्र की स्थिति ये बता देती है किसी की पत्रिका में भी कि वास्तव में धन की स्थिति कितनी रहने वाली है और क्या रहने वाली है। आज हम गोचर की बात कर रहे हैं तो गोचर में क्या होगा, शुक्र के प्रभाव को देखिए तो शुक्र देवता कहाँ गए आपके, आपके अष्टम में हैं। देखिए यहाँ पर अष्टम भाव अच्छा नहीं माना जाएगा, परंतु विशेष बात तो ये हो गई कि जैसे 3 नवंबर का डेट आएगा, मात्र 3 नवंबर से लेकर के 29 नवंबर तक, इसी नवंबर के महीने में, मतलब पूरा नवंबर का महीना ही शुक्र ने ले लिया ना, ये चले जाएंगे सीधे आपके रुकावट के भाव को छोड़ के चले जाएंगे आपके इन भाग्य के भाव पर, जहां पर ऑलरेडी पहले से केतु देव विराजमान है। शुक्र का भाग्य भाव पे जाना और ऊपर से आपके लिए योग कारक है, आपके पंचमेश हैं। ज्योतिष में एक मान्यता है त्रिकोण के स्वामी जब त्रिकोण में होते हैं भाग्य उन्नति के दृष्टिकोण से या अन्य दृष्टिकोण से इसे राजयोग कारक कहा गया है। उस हिसाब से भी देखा जाए तो आपका मन स्थिति क्या बोल रहा है कि हम अपने मन में इस समय पर ज़्यादा भाग्य उन्नति के लिए प्रयास करेंगे, संतान संतान के लिए आपको बेहतर कर पाएंगे, दूसरों से जुड़ करके आप काम, अपना काम धंधा कर पाएंगे। पंचम भाव हमारी क्रिएटिविटी का होता है, जो लोग फिल्म इंडस्ट्री में हैं उनके लिए यहाँ पर सफलता हो सकता है, जो लोग सोशल मीडिया से जुड़ा हुआ कार्य करते हैं उनके लिए यहाँ पर सफलता कारक समय हो सकता है, जो लोग धार्मिक कार्य करते हैं उनको यहाँ पर सफलता मिल सकता है। कुल मिलाकर के बहुत से ऐसे कार्य हैं जो इस समय पर इसी नवंबर के महीने पर होते हुए आपको दिख सकते हैं। थोड़ी बहुत परेशानियां बाधाएं रहेंगी, परंतु मकर राशि तो भाई बाधा और परेशानी से हार न मानने की एक राशि है, इस बात को मत भूलिएगा। आपके राशि के स्वामी शनिदेव बनते हैं, इसलिए चरे मेती चरे मेती ये आपका एक प्रथम नियम है। आपने इस नियम को आपने इस नियम को जाना समझा तो ये समझिए कि वो दिन दूर नहीं जब जीवन की सारी उपलब्धियां जो कभी आपने चाहा है, जो आपने सोचा है, वो भगवान आपके, आपके कदमों पर ला करके आपके जीवन पर रख देगा। दिवाली का समय चल रहा है, 12 तारीख को आपका धनतेरस हो जाएगा, सॉरी 10 तारीख को धनतेरस हो जाएगा, 12 तारीख को दिवाली का समय रहेगा। और धन की स्थिति जो शुक्र का, शुक्र के प्रभाव जो आपके भाग्य भाव पर रहेंगे, मतलब भाग्य से ही धन की प्राप्ति, कहीं से धन प्राप्ति का सोर्स नहीं भी बन रहा है तो वहाँ से एक प्राप्त होने की संभावना हमें सुनाई पड़ता था, भाई यहाँ से धन मिलना है, लेकिन अभी तक उनकी तरफ से कोई जवाब नहीं आ रहा है। हो सकता है माँ लक्ष्मी की कृपा है और हो सकता है कि शुक्र आपके नवम भाव में चले जाए, वहाँ से कुछ अच्छी खबर मिल जाए। कुल मिलाकर के ये अनुकूलता की ओर है। 23 नवंबर का वो डेट होगा जिस दिन देव उठनी एकादशी हो जाएगा। फिर से वो 16 संस्कार जो अभी बंद पड़े हुए थे वो 23 नवंबर के बाद वो फिर से ओपन हो जाएंगे। शादी, मांगलिक कार्य, बहुत से शुभ शुभ कार्य होंगे, गृह प्रवेश इत्यादि के लिए भी ये समय अनुकूल माना जाएगा। कुल मिलाकर के इस नवंबर में बहुत से अच्छे अच्छे कार्य माँ लक्ष्मी की कृपा से, भगवान हमारे इष्ट देवता की कृपा से संपन्न होने जा रहे हैं। अब कुछ तारीख हम आपको बताने जा रहे हैं जो तारीख आपके लिए शुभ और कल्याणकारी होगा, जो तारीख आपके लिए मंगलकारी होगा। सबसे पहले आप समझिएगा, आपके अपने तारीख को इसे जानिएगा। सबसे पहले जो तारीख होंगे वो 14 नवंबर, 15 नवंबर, 18, 19, 20, 22 और 23 नवंबर आपके लिए सफलता और मंगलकारक तारीखें हो सकते हैं। दूसरे तौर पर जहां पर आपको सतर्क रहना है, ज़्यादा रिस्क नहीं लेना है, वो तारीख होंगी चार, छः नवंबर, सात, आठ, सोलह, सत्रह, पच्चीस और छब्बीस नवंबर आपको सतर्कता से परिपूर्ण रहना है। यदि कोई इस दिन पर भी कोई आपको कार्य करना है तो आप अपने इष्ट देवता की कृपा लेकर, अपने गुरु का आशीर्वाद लेकर के, अपने घर से निकल करके अपने कार्य को कर सकते हैं। निश्चय मानिए नवंबर का महीना कोई विशेष परिवर्तन की ओर इशारा करता है। आपका जीवन भी माँ लक्ष्मी की कृपा से सदैव परिवर्तनीय रहे, सदैव मंगलकारी रहे, यही शुभकामना देते हुए हम ये वीडियो अब विराम देते हैं। उम्मीद है आप सबने इसे समझा है, आप सबने इसे जाना है। यदि आप इसे समझा है, जाना है, मेरे समझाने का प्रयास यदि आपको सार्थक लगा हो, मेरे समझाने का तरीका यदि आपको सार्थक लगा हो, तो हर बार की भांति इस बार भी अपना प्यार भरा लाइक और कमेंट करना कभी मत भूलिएगा। और हाँ, यदि अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब भी कीजिएगा। पुनः एक बार फिर आप सभी का दिवस बहुत मंगलमय हो, इन्हीं शुभकामनाओं के साथ जय श्री राम।